इन पहाडों की खुबसूरती को आपने नहीं देखा तो जरूर देखिएगा क्योंकि जितनी तेजी से दुनिया बदल रही है क्या पता कल ये भी विलुप्त हो जाएं और हमें ना देखने को मिले आज हम आपको दिखाएंगे रूड के रास्ते वो नजारे जो हमें कस्मीर पहुँचने से पहले दिखाई देते हैं नक्से की दुनिया तो सबी ने देखी है पर असल दुनिया उसी ने देखा है जो घर से बाहर निकला है हम इन पहाडों की खुबसूरती को निहारते हुए आगे बढ़ रहे थे बनिहाल की तरप क्योंकि यही एक मात्र रोड का रास्ता है बनिहाल रेल्वे स्टेसन तक पहुँचने का यह एक अलगी प्राकृक्ति की खुबशूरती थी उचे पहाड नदिया और आकास तीनों एक साथ अपनी आखों के सामने बहत सुख़दन होदे रहे थे इतना देखने के बाद तो मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूंगा सफर कभी भी करो तो दिल से करो क्योंकि सफर से खुबसूरत यादे नहीं होती और कुछ ही लमह बिताने के बाद हम पहुँच चुके थे बर्प से लदे पहाड़ों के बीच खुबसूरत सा रेलवे स्टेशन बनी हाल और यहां से हमें जाना था स्रीनगर रेलवे स्टेशन और हम आ चुके थे स्री नगर रिल्वे स्टेशन बाहर निकलने के बाद एक अलगी तरह का शुकून मिल रहा था एक अलगी तरह का वातावरण था जिसे हम केवल महसूस कर सकते थे दोस्तो स्रीनगर रिल्वेश्टेशन से निकलने के बाद हम जा रहे थे डल जील में जो भारत की सबसे खुबसूरत जीलों में से एक है दुनिया तो सबको देखती ही रहती है खुश किस्मत तो वो है जो दुनिया को देखते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके एक कमेंट जरूर करिएगा साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिएगा इसे ही वीडियो देखने के लिए